Welcome to RS class साथियों, कैसे हो सब लोग, स्वस्थ होंगे। मैं कौशल सिंह एडवोकेट आपका हार्दिक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे धारा 378 389, यानी चोरी करने पर कितनी सज़ा मिलती है और चोरी करने के लिए ये धारा बनाई गई है IPC की। तो आज पढ़ेंगे कि चोरी कब चोरी मानी जाती है और किन किन चीज़ों को चुराने पे चोरी मानी जाती है। जो भी भाई बहन हमारे चैनल पे नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो को लाइक करके ज़रूर जान साथी हो। तो देखेंगे कि किन किन कारणों से चोरी मानी जाती है और जो एफआईआर जो चोरी में दर्ज होती हैं वो कैसे दर्ज होती हैं और एफआईआर दर्ज कराने का कारण क्या है, सज़ा कितनी होती है, इसमें jamanat kaise milati hai और किन किन चीज़ों को आप चुराओगे तो चोरी मानी जाएगी वो। चलिए साथियों बने रहिएगा, let's go. चलिए दोस्तों देखिए, IPC धारा 378 और 389, चोरी की धारा 378 389 में सज़ा और jamanat। सज़ा क्या है इसमें और jamanat इसमें कैसे मिल सकती है, कहाँ ये ट्रायल है, कहाँ सुनवाई हो सकती है इसमें और किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है चोरी को प्रूव करने के लिए। देखिए धारा 378 क्या है, IPC धारा 378 हिंदी में सा-, सारी जानकारी करेंगे हम। भारतीय दंड संहिता किसकी है ये, IPC यानी भारतीय दंड संहिता, Indian penal code 1860। ठीक है साथियों, IPC section 378 में केवल चोरी के, केवल चोरी के अपराध को परिभाषित किया गया है। किसको किया गया है? केवल चोरी के अपराध को परिभाषित किया गया है IPC के section 378 में। देखिए, जब कोई व्यक्ति किसी भी मूल्यवान वस्तु या कोई भी अन्य, देखिए जब कोई व्यक्ति किसी मूल्यवान वस्तु या कोई अन्य चीज, जैसे अन्य में कौन सी कौन सी चीज़ आ जाती है, देखिए साथी, अन्य में आ जाती हैं वस्तु को उसके मालिक की सहमति के बिना उठाकर या बेईमानी से अपने पास रखने के लिए ले जाता है तो वह चोरी मानी जाती है। देखिए साथियों, ए नाम का व्यक्ति है, ए नाम का व्यक्ति है और बी नाम की जो संपत्ति है, यानी बी नाम के कब्जे में है, बी नाम से है वो संपत्ति, बी नाम की, उस पर राइट है, लीगल राइट है कि वो बी नाम की है सारी संपत्ति। तो उसे अगर ए बिना बताए बी की, आ, सहमति के बिना ले जाता है उसे बी के संरक्षण से, तो ए ने क्या किया, चोरी का अपराध किया साथियों। क्या किया ए ने, चोरी का अपराध किया साथियों। चलिए आगे देखते हैं और क्या है इसमें आगे दे रखा है। देखिए, तो माना जाएगा कि उसने चोरी, थीफ्ट की है, यानी चोरी किया है, बिना सहमति के अगर ले जाता है तो माना जाएगा कि उसने चोरी की है। जो संपत्ति चोरी हुई है उस पर किसी व्यक्ति का अधिकार होना चाहिए तभी माना जाएगा। देखिए ये जो ए जो है किसी संपत्ति को चुरा के ले जा रहा है तो उस पर किसी व्यक्ति का अधिकार होना चाहिए कि ये उस व्यक्ति की है तो ही वो चोरी मानी जाएगी। अगर वो किसी व्यक्ति की नहीं होगी तो वो कैसे मानी जाएगी बताइए, और ना ही उसमें एफआईआर हो सकती है।
मान लीजिए बी नाम की कोई वस्तु है, बी नाम की कोई वस्तु है, ए नाम के व्यक्ति ने छुड़ा ली है, चोरी करके ले गया है, तो बी नाम का व्यक्ति ए नाम के व्यक्ति पे एफआईआर करा सकता है साथियों। देखिए आगे देखते हैं और क्या है कि वो संपत्ति चोरी हुई है। हमारे कानून में संपत्ति को दो भागों में बांटा गया है, चल संपत्ति यानी मूवेबल प्रॉपर्टी और अचल संपत्ति। देखिए चल संपत्ति और अचल संपत्ति। देखिए संपत्ति चल संपत्ति वो संपत्ति होती है जिसे एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से ले जाया जा सकता है, जैसे कि कुर्सी, मोबाइल, कार इत्यादि। ये क्या हो गई? चल संपत्ति हो गई। क्या हो गई ये साथियों? चल संपत्ति हो गई, यानी मूवेबल प्रॉपर्टी। क्या हो गई? मूवेबल प्रॉपर्टी हो गई, एक स्थान से दूसरे स्थान इन्हें स्थानांतरित किया जाए। देखिए अचल संपत्ति वो होती है जिसको, अचल संपत्ति कौन सी होती है? जिसको एक स्थान से नहीं हटाया जा सकता। किसको? एक स्थान से नहीं हटाया जा सकता, जैसे मकान। क्या हो गई? अचल संपत्ति हो गई। मकान, पेड़ और मकान हो गया, पेड़ हो गया, और जैसे कि कोई किसी ने सीमेंट की अगर कुर्सी बना दी है तो वो कुर्सी हो गई। ठीक है, आपने देखा होगा कहीं पार्कों में जाते हो तो सीमेंट की क्या बना देते हैं, चेयर टाइप की बना देते हैं, तो वो हो गया। और भी जो कोई अचल संपत्ति हो, एक्स वाई जेड कोई भी हो अचल संपत्ति, यानी एक जगह से दूसरी जगह ना ले जाई जा सके तो वो अचल संपत्ति होती है साथियों, तो वो चोरी की श्रेणी में आएंगे। देखिए देखिए साथियों, व्यक्ति किसी की चल संपत्ति को बिना उसके मालिक को बताए कहीं भी ले जा सकता है, यानी चल संपत्ति को बिना उसके मालिक के बताए कहीं भी ले जा सकता है। अगर बता के ले जाएगा तो चोरी कैसे हो जाएगी बताइए। मान लीजिए ए नाम का ये व्यक्ति है, इसकी ये बाइक खड़ी है यहाँ पे, और बी नाम का व्यक्ति आता है और ए को बिना बताए बी नाम की व्यक्ति की बाइक को चुरा के ले जाता है, तो क्या होगा? ये चोरी मानी जाएगी। अगर बता के ले जाएगा तो चोरी थोड़ी मानी जाएगी। बता के कौन चोरी करता है बताइए, ठीक है, तो चोरी मानी जाएगी। देखिए आगे देखते हैं, इसमें IPC धारा 379 क्या है। धारा 379, IPC की धारा 379 का इस्तेमाल चोरी करने वाले व्यक्ति को सजा देने के लिए, देखिए आपने अगर एफआईआर लॉज देखी होगी तो देखी होगी धारा 378, धारा 378 और धारा 379, इन इन दोनों में एक साथ एफआईआर लॉज होती है। ऐसा नहीं है कि धारा 378 ही लॉज होगी, ठीक है। तो 379 धारा 378 में आपने देखा कि चोरी कैसे होती है, और धारा 389 में देखते हैं IPC की धारा 389 का इस्तेमाल चोरी करने वाले व्यक्ति को सजा देने के लिए सजा देने के लिए देखिए किया जाता है। जैसे कि आपको हमने बताया कि धारा 378 में केवल इस अपराध को परिभाषित किया गया है, यानी धारा 378 में कहा गया है कि चोरी कैसे चोरी मानी जाती है। अब धारा 389 कहती है कि चोरी कर तो ली, अब चोरी करने के बाद सजा का प्रावधान क्या है। देखिए चोरी करने के बाद सजा का प्रावधान क्या है, परंतु चोरी करने के अपराधी व्यक्ति को सजा धारा 389 के तहत दी जाती है। IPC धारा तीन लागू होने से संबंधित कुछ मुख्य बातें। देखिए कुछ मुख्य बातें भी हैं, उनका ध्यान रखना बहुत ही जरूरी होता है। भारतीय दंड संहिता की धारा 389 चोरी के, देखिए चोरी के अपराध को साबित करने के लिए इन सभी मुख्य बातों का होना जरूरी है। देखिए कौन सी कौन सी हैं, कौन सी कौन सी हैं। यदि किसी भी कार्य में ये सभी बातें शामिल पाई जाती हैं तो उसे थेफ्ट यानी चोरी अपराध माना जा सकता है। थेफ्ट यानी चोरी अपराध माना जा सकता है। धारा 389 की मुख्य बातें इस प्रकार हैं। देखिए कौन सी कौन सी बातें हैं उन्हें देखते हैं। देखिए बातें हैं बेईमान, बेईमान इरादा यानी आरोप, आरोपी व्यक्ति का किसी वस्तु को प्राप्त करने का बेईमानी इरादा होना चाहिए, यानी नीयत उसकी खराब होनी चाहिए कि मुझे ये चीज़ तो चुरानी ही है। यानी किसी का मोबाइल देखिए, बहुत से मोबाइल आते हैं, एंड्रॉयड फ़ोन आते हैं, तो अगर ए नाम का व्यक्ति ये ठान ले कि मुझे ये मोबाइल चुराना है, यानी इरादा कर लिया उसने कि मुझे ये मोबाइल चुराना है, तो वो उसे चुरा लेगा। ठीक है, बेईमानी इरादा होना चाहिए। इसका मतलब है कि उस व्यक्ति का इरादा किसी और की वस्तु को उसके मालिक की सहमति को बिना यानी कंसल्ट के बिना अपने साथ ले जाने का होना चाहिए। यानी उसने ठान लिया कि ये मोबाइल मुझे लेना है तो लेना है। अब ए नाम के व्यक्ति ने क्या किया कि ये ठान लिया कि मुझे ये मोबाइल लेना है। अब क्या किया कि जिसका ये मोबाइल था उस पर्सन ने ये मोबाइल चार्जिंग पे लगा दिया। चार्जिंग पे लगा दिया तो वो ये मौका देख रहा है कि ये यहाँ से कब निकले या फिर ये अपने मोबाइल के पास से कब जाए। और जैसे ही बी नाम का व्यक्ति जो है मोबाइल से अपने से दूरी बनाता है या फिर कहीं चला जाता है, तो तुरंत मौका देख के ए नाम का व्यक्ति मोबाइल को ले जाता है, एक ही बिना सहमति। तो क्या किया उसने, चोरी का अपराध किया है साथियों। देखिए आगे देखते हैं, संपत्ति। चोरी के अपराध में संपत्ति लेना शामिल है। थीफ्ट का अपराध तभी माना जाता है जब कोई व्यक्ति किसी संपत्ति, मूल्यवान वस्तु, देखिए मूल्यवान वस्तु, पैसे को या किसी अन्य वस्तु की चोरी कर लेता है। चल संपत्ति ऐसी संपत्ति जिसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जा सकता है, जैसा कि अभी हमने ऊपर देखा। चल संपत्ति कौन सी होती है? कुर्सी हो गई, पेड़, कुर्सी हो गई, गाड़ी हो गई, खिलौने हो गए, साइकिल हो गई, बाइक हो गई, ये चल संपत्ति श्रेणी में हमारी आती है। एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाया जा सकता है तो उन्हें क्या कहते हैं? चल संपत्ति। संपत्ति कहा जाता है जैसे कार, पैसे, ज्वेलरी या कोई भी ऐसी वस्तु जिसे आरोपी व्यक्ति अपने साथ ले जा सकेगा, जो यह IPC सेक्शन उस पर लागू होगी। देखिए कोई भी व्यक्ति बिना सहमति के अपने साथ ले जाता है तो उस पर यह IPC का सेक्शन जो है लागू होता है साथियों। सहमति के बिना किसी भी वस्तु की चोरी, तब ही मानी जाएगी, तब वह उसके मालिक की अनुमति के बिना ले ली जाएगी। यानी ये नहीं कि अनुमति से ले रहा है, मालिक की अनुमति के बिना ले ली जाएगी। यदि उस वस्तु का मालिक खुद किसी व्यक्ति को उस वस्तु को ले जाने की अनुमति देता है, यानी अनुमति के बिना ले ली तो, तो चोरी हो गई। अब ये कहता है कि जो वो वस्तु है, जिसकी वो वस्तु है, वो खुद अपनी सहमति से ले जाने के लिए कहता है। यानी मान लीजिए आप ए नाम की ये बाइक हो गई, ए नाम की बाइक हो गई, कार हो गई, जो भी है बाइक हो गई। अब बी नाम का व्यक्ति इसे ले जाता है तो ये कहता है खुद के आप इसे ले जाओ, तो वो चोरी की श्रेणी में नहीं मानी जाएगी। देखिए, तो वो चोरी की श्रेणी में नहीं माना जाएगा। देखिए, अब आता है हमारा धारा 389 में सजा क्या मिलती है। धारा 378 में देखा दे रखा था चोरी कैसे मानी जाती है, किन किन कारणों से मानी जाती है, क्या क्या वजह रहती है कि चोरी आप पे लगा दी जाती है। अब आ जाता है धारा 389 में सजा क्या मिलती है। देखिए, धारा 389 में दे रखा है सजा। देखिए, IPC 389 पनिशमेंट, पनिशमेंट क्या दे रखा है। देखिए, जो कोई भी यह करता है वह यानी क्या करता है, चोरी करता है, धारा 389 अंतर्गत अपराधी माना जाएगा। जो कोई भी व्यक्ति चोरी करता है वह धारा 389 के अंतर्गत अपराधी माना जाता है, लेकिन चोरी की सजा धारा 389 के तहत दी जाती है। क्या दी जाती है? चोरी की सजा धारा 389 के तहत उसे दी जाती है। आइए जानते हैं कि इसमें क्या सजा मिलती है। देखिए, अगर कोई भी व्यक्ति जिस पर चोरी का आरोप हो वह न्यायालय द्वारा दोषी, दोषी पाया जाता है तो उस व्यक्ति पर, दो एक व्यक्ति पर IPC धारा 389 के तहत 3 वर्ष का साधारण या कठोर कारावास तक सजा दी जा सकती है। कितनी है इसमें? 3 वर्ष का साधारण या कठोर कारावास। चोरी का अपराध करने पे 3 वर्ष का कारावास या कठोर कारावास दिया जा सकता है साथियों, या फिर जुर्माना भी लगाया जा सकता है, या फिर दोनों भी लगाए जा सकते हैं। IPC की धारा 378 और 389 में, धारा 378 और 300, देखिए jamanat kaise milati hai। किसी भी वस्तु को चोरी करना एक संज्ञेय अपराध है, यानी कॉग्निजेबल ऑफेंस माना जाता है। क्या माना जाता है? कॉग्निजेबल ऑफेंस माना जाता है। ये, ये एक ऐसा क्राइम होता है जिसमें पुलिस को पीड़ित व्यक्ति, यानी पीड़ित व्यक्ति कौन होता है, विक्टिम पर्सन की शिकायत पर जल्द से जल्द शिकायत दर्ज करके आरोपी को गिरफ्तार करके, यानी गिरफ्तार करके अरेस्ट करना होता है। यानी गिरफ्तार यानी अरेस्ट बातें की है, देखिए अरेस्ट करना होता है। इसीलिए यह अपराध गैर जमानती या नॉन बेलेबल श्रेणी में आता है। कैसा आता है? गैर जमानती यानी नॉन बेलेबल श्रेणी में आता है, जिसका अर्थ होता है कि आरोपी व्यक्ति को अधिकार के तौर पर jamanat नहीं मिल सकती, यानी आरोपी व्यक्ति को अधिकार के तौर पर jamanat नहीं मिल सकती। इस पर देखिए नहीं मिल सकती। इस प्रकार के मामलों में जमानत, इस प्रकार के मामलों में जमानत यानी बेल देने का फैसला अदालत के द्वारा कुछ परिस्थितियों के आधार पर लिया जा सकता है। यानी ऐसे नहीं है कि तुरंत जमानत दे दी जाए, कुछ परिस्थितियां ऐसी होती हैं कि उनके आधार पर यह बेल लेने का जो है मामला लिया जा सकता है। जैसे कि अपराध की गंभीरता, अपराध की गंभीरता को देखा जा सकता है कि इसने किस श्रेणी का अपराध किया है, कितना गंभीर अपराध है, ये क्या किया है और ये चोरी की है जो कैसे की, यानी ऐसा तो नहीं किसी व्यक्ति को मार के इसने चोरी कर ली हो। ठीक है साथियों, आरोपी के खिलाफ, देखिए आरोपी के खिलाफ, आरोपी के खिलाफ सबूतों की कमी, आरोपी के खिलाफ सबूतों की कमी आरोपी व्यक्ति द्वारा अपने बचाव डिफेंस में पेश किए गए हैं, अपने बचाव डिफेंस में पेश किए गए सबूतों यानी एविडेंस के द्वारा आदि यह किसी भी श्रेणी के मजिस्ट्रेट द्वारा, मजिस्ट्रेट द्वारा विचारणीय है, यानी ट्रायल है, किसी भी मजिस्ट्रेट के द्वारा ट्रायल है ये। साथियों ये थी आज आपकी क्लास के, आपने जाना आज धारा तीन सौ, तीन सौ अठहत्तर और तीन सौ नवासी में क्या है। देखिए क्या है सजा का प्रावधान, कैसे मिलती है जमानत इसमें, और ऐसे ही मैं IPC की क्लास लेके आता रहता हूँ। नई नई धाराओं की जानकारी लेने के लिए मेरे साथ बने रहिए और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक साथियों करके जरूर जाइएगा और चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आगे एक नई धारा लेके आपके सामने फिर उपस्थित होता हूँ, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद साथियों।